दोस्तों ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि जो गाड़ी बजट में है वो टॉप सेलिंग ही हो कुछ गाड़िया लीस सेलिंग भी होती है कौन सी हैं वो गाडियां, क्या है उनकी लेटेस प्राइज, चलिए देख लेते हैं OKCAR 24-7 यूट्यूब चैनल पर 15 पोजिशन पर Hyundai Key Tucson एक लगजरी SUV है, 498 यूनिट्स बिके हैं फरवरी 2023 में लास्ट ये अपडेट्स मिले हैं, लाँच कर दिया गया है, इंडिया में अविलेवल है, 28,51,000 रुपे की एक शुरूम प्राइस पर और टॉप मॉडल के लिए 35,94,000 रुपे तक इसकी प्राइस जाती है 14 पोजिशन पर Jeep Compass, 406 यूनिट्स बिके हैं, जभी लाँच की गई थी, सेल्स 1000 के आसपास थी और इससे पहले भी इसकी सेल्स काफी अच्छी हो रही थी Jeep Compass को अभी हाल ही में अपडेट्स मिले हैं, 20,99,000 रुपे ते इसकी प्राइस शुरू होती है और इसके टॉप मॉडल के लिए 32,66,000 रुपे तक जाती है 13 पोजिशन पर Jeep की Meridian, एक 7-seater SUV है, 313 यूनिट्स बिके हैं, 27,75,000 रुपे से प्राइस शुरू होती है और 37,15,000 रुपे तक जाती है 12 पोजिशन पर Škoda की Kodiak, 119 यूनिट्स बिके हैं, लगजरी SUV है, प्राइस शुरू होती है 37,49,000 रुपे से और 49,99,000 रुपे तक जाती है 11 पोजिशन पर Mahindra की Marazzo, 171 यूनिट्स बिके हैं, फरवरी 2023 में, इसको काफी टाइम से अपडेट्स नहीं मिले है, इसी लुक में मारकेट में भी लेबल है 7 और 8-seater configuration में आने वाली MUV है, प्राइस शुरू होती है 13,70,000 रुपे से और 16,00,000 रुपे तक जाती है 10 पोजिशन पर Citroën की C3, 111 यूनिट्स बिके हैं, फरवरी 2023 में, इसकी प्राइस शुरू होती है 5,98,000 रुपे से और 8,25,000 रुपे तक जाती है 9 पोजिशन पर MG Glosser, 101 यूनिट्स बिके हैं, प्राइस शुरू होती है 32,60,000 रुपे से और 41,88,000 रुपे तक जाती है 7 पोजिशन पर Škoda की सुपर्ब, एक प्रीमियम सेडान है, 82 यूनिट्स बिके हैं, इसके फरवरी में, 34,17,000 रुपे ते प्राइस शुरू होती है और 37,27,000 रुपे तक जाती है 6 पोजिशन पर Škoda की अक्टाविया, 82 यूनिट्स बिके हैं, Škoda की अक्टाविया के ये भी प्रीमियम सेडान है प्राइस इसकी बात करें तो 27,34,000 रुपे ते शुरू होती है और 34,000 रुपे तक जाती है 5 पोजिशन पर टोयोटा की कैमरी, 67 यूनिट्स बिके हैं, फरवरी 2023 में 45,25,000 रुपे ते इसकी अक्ट शुरू होती है 4 पोजिशन पर आई है हुन्डाए की वर्ना, 47 यूनिट्स बिके हैं इसके फरवरी 2023 में इसका updated model launch करने जा रहे है, 21 मार्च को हिन्डाए की तरफ से launch कर दिया जाएगा ये पुरानी वाली वर्ना की प्राइज 9,63,000 रुपे ते शुरू होती थी और टॉप मॉरल के लिए इसकी प्राइज 15,71,000 रुपे तक जाती थी नई वाली वर्ना के बारे में हमने dedicated वीडियो बना दिया है थर्ड पोजिशन पर Toyota Hilux 15 यूनिट्स बिके हैं ये एक luxury lifestyle pickup truck है जोगी इतना famous नहीं है इंडिया के अंदर क्योंकि इसकी इतनी जादा डिमांड भी इंडिया में नहीं है 33,99,000 रुपे ते इसकी price शुरू होती है और 36,80,000 रुपे तक जाती है लेकिन road presents के मामले में ये काफी ज़्यादा premium लगता है 2nd position पर Citroen की C5 Aircross एक luxury SUV है 4 units बिके हैं फरवरी 2023 में 37,70,000 रुपे है इसकी action room price एक ही वेरेंट इसका market में अभी available है और इसको भी update मिल गए है last year ही नमबर 1 position पर Hyundai की Kona Electric Electric SUV है 0 units बिके हैं इसके फरवरी 2023 में जिसका clear indication यही है कि बहुत जल्द Kona Electric का updated model इंडिया में launch किये जाने की तैयारी है जो model पहले आता था इसकी price शुरू होती थी 23,84,000 रुपे से और 24,03,000 रुपे तक जाती थी market में यह MG ZS EV को rival करती थी जिसको भी last year ही बड़े updates मिले हैं तो फिलाल इस वीडियो के लिए बस इतना ही Top 25 best selling car, Top 25 best selling SUV, Top selling sedan का वीडियो हमने बना दिया है नहीं देखाया तो link आपको description में मिल जाएगा और इसी चैनल पर आपको और भी latest वीडियो देखने को मिल जाएंगे संडे को संडे कार्द न्यूज एपिसोड सुभा 9 बजे Thank you for watching